गुट मॉर्निंग स्टूडेंट्स कैसे हैं आप मैं उन्राधा में तल लेकी आई हूँ फिर एक नया चैप्टर मेरे प्यारे प्यारे 12 के वक्षों के लिए सब्चेक्ट पॉलिटिकल साइंस टाइम टू टाइम हर वीडियो में हम आपको अवेर करते हैं याद दिलाते हैं कि 12 के बाद की रणनेती 12 के साथ तयार करनी है और शायद आपको समझ में भी आ गया होगा कि यदि आपकी इच्छा है कि इंडिया की टप सेंटर यूनिवर्सिटी में आप अपने फेबरिट कोर्स के साथ एड्मिशन लें तो बैटा आपको CUT 2024 क्रेक करना पड़ेगा मैं आपको परप्या करवा रही हूँ आपका सब्जेक पॉलेटिकल साइंस जिसमें हम कंटम्पिरेबल पॉलेटिक्स की जो आपकी बुक है उसको अल्मोस कम्प्रीट कर चुके हैं आप हमारी प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको स्क्रेबर्स के अपको माँ पर वीडियोस मिलेंगे आप उनको देखिए सुनिए समझे और आपका सब्जेक परपेर करिए हमने कुशिश की है उन वीडियो में उन सारे टॉपिक्स को लेने की उन सारे इंपोर्टेंट प मिलें और उनके आंसर हम आपको प्रोबाइट करवा रहे हैं जल्दी ही हम कुश्चन के सीरीज भी लेके आएंगे लेकिन एक बार कंटप्रेरी वर्ड पॉलेटिक्स का जो स्लेवस है वो हमारे द्वारा पूरा करा दिया गया है आप नीचे देखिए तो आपको प्लेलिस इंडपंडेंस उसका फॉस्ट चैप्टर है आपकी स्लेवस यदि आप सीयोटी के स्लेवस में देखेंगे तो इसन नंबर पर है और आगर आप ट्वल खोऊं की बुक में देखेंगे तो यह पर्ट नंबर पर आपका अटा है पढ़ना हमें ऐसे ही है जैसे मैंने जब एक दूसरे से बंदे हुए हैं कि हमें थर्ड चैप्टर समझने के लिए फर्स चैप्टर समझना थोड़ा सा जरूरी हो जाता है क्योंकि जब तक हमारा बैक्ग्राउं तयार नहीं होगा तब तक हम आगे के इंसिदेंट को समझ नहीं पाएंगे ऐसे ही यदि हम इस बुक के बाद करें आपकी तो इस बुक में भी चैप्टर एक के बाद एक गुथे होए हैं यानि एक चप्रे समझ में आएगा फिर आप उसके आगले की इंसिडेंट उसके आगे की इंसिडेंट उसके आगे की इंसिडेंट ऐसे ही आप पढ़ते चले जाएंगे कुछ आपको इंडिकेशन अपनी बुक के नेम से ही हो गया होगा कि ये वाले बुक आपकी बात करती है इंडियन पॉलिटिक्स आफ्टर दी इंडिपेंडेंस यानि जब भारत आजाद हुआ तो उसकी कामने क्या क्या सिनारियो थे कैसे सिच्वेशन थी किन तीन चीजों से थे fight करना था क्या क्या उसकी priority पे थे government की कि हमें क्या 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 करना है इंडिया को किस दिशा में आगे बढ़ाना है किस तरह elections करवाने हैं कौन election करवाएगा कैसे elections होंगे government कैसे frame होगी ये सारे चीज़े इस book में आपको दी गई यहां constitution प्रेम कैसे होगा वो नहीं है आप पता है वो आप 11 में पढ़ गया चुके है constitution के पूरे book वो अलग बात है वहाँ यहां में constitution नहीं पढ़ना है यहां हमें यह पढ़ना है implication of the constitution यानि constitution बन गया है apply हो गया है उसकी according कैसे कैसे इंडिया की government ने work किया कैसे मैं आपको बताऊं first chapter आपका बताता है कि कैसे हमारे इंडिया independent हुआ independent होने के बाद क्या situation थी किस तरह से principal state को merge किया गया कैसे हमारे internal boundary थी कैसे reorganization of state किया गया second chapter आपका बात करेगा era of one party dominance उसके बाद कैसे उसका Congress का प्रभतु कम हुआ कैसे उसने restore किया फिर आप पढ़ेंगे interesting chapter emergency के बारे में 1975 की emergency इंद्रा गांथी उसके बारे में पढ़ेंगे recent developments हमें बढ़ने ठीक है कुछ-कुछ यहां पर relations से related भी है इंडिया का पाकिस्तान से यहां आप यह वाली चीजें भी में थोड़ा सरी कॉल करनी पड़ेंगी यह सारा इस बुक का मैंने आपको ब्रीफ में पूरा मैटर बताया आज के हमारी क्लास में हमें स्टार्ट कर रहे हैं एक नया चेप्टर टाटल्स चैलेंज ओफ नेशन बिल्दिंग देखे विटा आपको पता है कि भारत दोसों लगवग दोसों सालों तक ब्रटेन की कॉलोनी रहा अंग्रेज व्यापारी के रूप में भारत में आये थे और लेकिन धीरे धीरे इनुन ने एकॉनोमिकली पॉलिटिकली और कल्चरली भारत पर अपनी डॉमिनेंस इस्टाबिश कर लिए इस इंडिया कंपनी फ्रेम की गई थी इस उद्देश्य के साथ कि इस्टन कंट्रीज के साथ ब्रटेन ट्रेड करेगा लेकिन ट्रेड एक छोटा सा मोटेव था बड़ा म कि इंडिया को क्या दिलवाई इंडिपेंडेंस दिलवाई और एड़ी मिड्नाइट ऑफ 14 अगस्त और 15 अगस्त 1947 इंडिया इमर्च आज अन इंडिपेंडेंट कंट्री ऑं दी वल्ट में यानि 14 और 15 अगस्त 1936 की मध्यरात्री को भारत एक स्वतंद्र राश्च्य और यह भारत के सामने जो चैलेंजिस थी वह इस पिक्चर के द्वारा बताने की कोशिश की गए अब हमारा चैप्टर स्टार्ट करते हैं देखें चैप्टर की स्टार्टिंग में थोड़ा सा आपको एक इंट्रोडेक्शन तयार करना पड़ेगा कि हम चैप्टर को लिंक एक दुख की घटना भी हमारे साथ हुई थी डाटर्स पार्टिशन ओफ एंडिया आपको पता है कि भारत का क्या कर दिया गया आजादी के साथ ही विभाजन कर दिया गया दो देख विश्व के नक्षे पर निकल कर आया एक भारत और दूसरा पाकिस्तान पाकिस्तान दो दो भागों में बटा हुआ था एक था इस्ट पाकिस्तान और दूसरा था वेस्ट पाकिस्तान में अभी आपको बताऊंगी और बिच वाला जो पॉर्शन था वो था हमारा प्यारा भारत अब क्या हुआ बेटा ये डिविजिन क्यों हुआ तो देखिए पेसिकली डिविजि और पाकिस्तान जब 14 और 15 अगस्को इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ तो उस वक्त पंडिक जमालाल नहरु द्वारा कॉंसिट्यूशनल एसेंबली के फ्रंट में एक इंग्लिश स्पीच दी गई जिसका नाम है ट्रिस्ट वित डैस्टेनी ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है उसमें से आपको एक सेलेट करना पड़ेगा दूसरा क्या है ट्रिस्ट वित डैस्टेनी इसको हिंडी में कहा जाता है भाग के वदू से चिर्परिचित मुलाकात क्या हुआ कि जब पॉज़ार पंदरा रास हो कि हमारे प्रिसम तंधान मंतरी कौन थे पंड जमालाल तो उन्होंने एक स्पीच दी उसमें ये बताया कि जो अब हुमारा भारत है उसको हम फ्यूचर उससे हमें क्या गोल अचीव करने हैं हमारा लक्ष क्या होगा भाग्य से हम कैसे अपने आपकी मुलाकात करेंगे ऐसी स्पीच उनके द्वारे इंग्लिश में दे गई थी ज वर्ट मिटनाइट और 14 अगस्ट 1947 जमालाल नहरू स्पीच इंफिसाइज दी गोल्स ऑफ डेमोक्राटिक गवर्नेंस और शोशल जस्टिस देखें ये चीज़ें आपको यान रखनें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट से किसने स्पीच दी पंडे जमालाल नहरू में कब दी मिटनाइट ऑफ 14 15 अगस्ट 1947 किस लैंग्वेश में थी इंग्लिश में थी कहां पर प्रेजेंट करी constitutional assembly में जो की Parliament में थी हमारे Parliament House में थी दूसरा क्या था इसमें इंपॉर्टेंट चीजी क्या थी इसमें इंफिस किया गया उन गोल्स पे जिसमें इंडिया में democratic government or social justice को establish किया जाए तो यह आपको तैयार करना है what is the trust with destiny okay trust with destiny आपको तैयार करना है क्या है एक स्पीच है जो पंडित जमालाल नहरुदवारा दी गई थी अब आगे की बात करें यह आपका एक question तैयार होगा और simultaneously आप देखे पिछले papers उठा के देखे तो यहां से एक दो या तिन दो नंबर तक के question इस वाले topic में से बनता है अब देखे मैंने आपको बताया मैंने आपको कहा कि इंडिया को independence मिली इस बात का खुश थे लेगिन एक घटना और हुई वो था partition of India भारत का दो भागों में विभाजन कर दिया गया तो कैसे दो भागों में विभाजन के लिए इंडिया का partition भूगा यह ऐसा नहीं है बहुत पहले से ही accept कर लिया गया था या declare कर दिया गया था कि ये इंडिया जिवाड़े अमंग दी टू स्टेट्स लेके मैं आपको बताऊं 1946 में cabinet mission एक फ्रेम हुआ था उसकी आप कह सकते हैं उसकी recommendation पर constitutional assembly फ्रेम करने की बा के लिए constitutional assembly की बात करी थी जिसमें उसने members लिये थे 389 यानि जो cabinet mission ने constitutional assembly की strength बताई 389 यह किसके लिए थी unified इंडिया के लिए unified इंडिया मतला इंडिया पाकिस्तान और बंगलादेश आज का तीनों मिला कर जो थी उस unified इंडिया की जो constitutional assembly थी उसके strength cabinet mission ने कितनी बताई थी 389 लेकिन जब देखा कि अलग अलग जगे भाईशकार किया जा रहा है support नहीं किया जा रहा है तो at last यह decide हुआ कि इंडिया और पाकिस्तान का partition होगा और अगर आपसे यह पूछा जाए कि इंडिया और पाकिस्तान का partition होगा यह declaration किस ने और कब करी तो देखिए यह declaration करी गए है यह declaration है Lord Mountbatten के द्वारा थर्ड जो 1947 को की गई और इसमें क्लियर किया गया कि इंडिया दो पार्ट्स में डिवाइड होगा ठीक है किस बेसिस पर डिवाइड होगा यह डिवाइड होगा टू नेशन थियोरी के बेसिस पर टू नेशन थियोरी क्या है देखिए टू बाड़ दिया जाए लिवारत मिजिवी जेसेन नाम से पता चल रहा है की भारत को दो राज्यों में वाट दिया जाए ऀंदू मेजिय दिवाला भारत और मुस्लिम मेजियेटिवाला पाकिस्तान यह थी आपकी टू नेशन थियोरी विन टू नेशन हो गई तो मांट बेटन डेक्लेरेशन होने के बाद क्या किया गया इस में से 90 मेंबर्स कहां चले गए थे पाकिस्तान में क्योंकि क्या हो गया तो 389 में से 90 मेंबर्स कहां की चले गए पाकिस्तान क्यों हमारी कॉंस्टिशनल एसेंबली कितने की रह गई 299 तो यहां पर आई बात समझ में कि इंडिया और इंडिया का पार्टिशन होगा यह बहुत ज्यादा प्री प्लानिंग नहीं थी लेकिन लास्ट में जब देखी सिच्वेशन आउट ओप कंट्रोल है डिविजन करना ही पड़ेगे इसके लाव और कोई रास्ता ही नहीं है तो क्या किया गया इंडिया का पारिशन किया गया यहां आपको दो चीजह याद रखनी है एक वाट इस तू नेशन थेओरी अड कि इस माउंट वेटिन डेकलेरेशन तू नेशन थेओरी एग बार हम देखें तू नेशन थियुरी इस परवांड इंड का मौम्मद ली जि हों लेंड ऐट साइटू मेजूरीटी अर्वासामे מिंदू कम्यूइटि प्रीट कंट्री एंड मुस्लिम क demonstrate कंट्री यहां अश्चन त्योरी किसके दोब त्थी मुस्लिम यूक दिए घईंते भूं धी तिक जिसको 1906 में प्रेम किया था sensor आगा Хां इसके में लीडर थी ठीक है तो यहां तक यह बाद समझ में आए आपको ट्रस्ट विद डैस्टिनी हमने देख लिया दूसरा हमने देखा माउंट बेटन डेक्लेरेशन और तीसरा आपने देखा टू नेशन थियोरी इसके बाद देखे हम देखे अब देखे क्या हुआ इंडिया का डिविजन हुआ पार्टिशन हुआ तो इंडिया के पार्टिशन की जब हम करें और ये पाकिस्तान है और ये आपका बागलादेश है ठीक है ये पूरा हिंदुस्तान था लेकिन जब 1947 में मौंट मेत इने jaclaration आई तो इसका division हो गया और division पीस तरह हुआ यह रहा प्यारा भाषट इंडिया इसको कहा गया पाकिस्तान और इसको कहा गया था कि स्वागला देशा पड्रकाण गया हैज्य सख्वाट इस वीडियो में बात करी थी निए Maraday rang मुवीज में देखा हो जाब पार्टिशन दिखाया जाता है बेसिकली गदर तो पहली गदर थी उसमें आप देखे तो इसमें बेसिकली दिखाया जाता है कि इतना भयावय सीन था कि किस तरह से लाखों लोग जो है अपना घर छोड़कर अपनी जान मचाने के लिए इधर से उदर उदर से इधर भाग रहे हैं महिलाओं को टॉर्चर किया गया काफी सारे बच्चे अनाथ हो गई प्रॉपर्टिज उनकी चीन गई ठीक है तो इतना ज्यादा भयावय द्रश था जब वो पार्टिशन हुआ किया गया अब पार्टिशन की बात करें तो on the 14th to 15th अग अब क्या क्या गया यह division हो गया इंडिया आलग पाकिस्तान आलग यहां तक आप को चीज़े पढ़ने थी आप देखिए आम हमें इंडिया की बात करने यह थोड़ा background तैयार किया चैप्टर का अब हमें इंडिया की बात करने है इंडिया इंडिया को अपना governing system रग करना है अपने country को establish करना है जो होना था वो हो गया ठीक है जो होना था हो तो हो गया जैसे भी हो गया लेकिन अब आगे कि तो आगे कि क्या establish करने के लिए इंडिया ने अबजरव किया कि इंडिया के सामने तीन मोर它 challenges नम्बर उख चैलेंजे थे जिनको हमने बहुत सक्सेफ़ुली रिजॉल्ल कि हमारे जो उसकी गवर्मेंट थी जो लीडर थी उन्होंने बहुत सक्सेफ़ुली हमारे कंट्री को एक स्टेबिलीटी दी लेकिन अगर हम में चैलेंजे की बात करें आपके पास इस तरह इंडिया के सामने विYou negotiating diversity इस्ताब्लिशिंग डैमोक्राजीश्ए न्याल थी्लॉफ तैलुलपमेंट्च मैं क्या मतलब किंदी अर्डेंगी असलियो etcetera तो क्या है आप जैसे भारत की LY में कहा बी जाता है पक पक पर पानी बदले कोस पर बानी यानि इतनी ज़ए डाइवर्सिटी है कि आप यहां से वहां तक जाएंगे तो आपको पानी का टेस्ट भी चेंज हो जाएगा और लोगों की बोली में भी बोलने ही चालने में भी रहन सेंट में भी काफे डिफरेंस दिखेगा तो क्यासे सब को एक साथ कर देंगे तो पॉसिबल ही नहीं तो पहला चैलेंज इंडिया की गवर्मेंट के सामने क्या था मेंटेन यूनिटी इन डाइवर्सिटी है ना डाइवर्सिटी नहीं खतम करने इंडिया फेस्टी चैलेंज उप यूनिटाइग इन डाइवर्स नेश इतनी सारे diversity के साथ हम इंडिया की integrity और security को कैसे maintain करें तो पहला challenge यह था second challenge के हम बात करें इंडिया को पता था what is the importance of democracy यानि लोगतंत्र क्या होता है हमें स्वतंत्रता समानता मौलिक अधिकार सर्वोचता समीधान सब कुछ चाहिए और कहां मिलेगा लोगतंत्र में तो भारत पी लीडर्स थे उनको कही हमें डाउट नहीं था कि हमें किस तरह की गवर्मेंट चाहिए हमें किस तरह की गवर्मेंट चाहिए थी हमें डेमोक्रेटिक गवर्मेंट चाहिए थी इंडियन Constitution let the foundation for democracy granting fundamental rights and universal suffrage this challenges was to translate Constitution ideas in the democratic practices यानि भारत की जो सरकार थी भारत के जो नेता थे उनको क्लियर था कि भारत में लोगतंत्रात्मक राज़ जलना है democratic government planning है आपने time to time democracy पढ़ रखा है meaning पढ़ रखा है अगर हम democracy को बहुत आशान भाशा में समझें तो जहां कि governing system में people का participation हो वो democracy होती है जहां people को liberty मिले, freedom मिले, equality मिले, justice मिले वो democracy होती है जहां पर dictatorship ना हो, dominance ना हो किसी की वो democracy होती है और people एक important role play करते हैं वहां की governing को चुनने में, government को criticize करने में, government को remove करने में इस type के system को क्या का जाता है, democracy का जाता है और इंडिया के सामने दुख सा challenge था कि diversity के साथ unity बनाते हुए कैसे इस democracy को establish करे और universal suffrage को applied किया जाए, आपने time to time पढ़ रखा होगा universal suffrage क्या होता है, इसको UAF के नाम से भी आता है, universal adult franchise meaning पता होगा आपको universal suffrage का मतलब क्या होता है, जब एक adult को अपनी country में vote देने का right हो, तो उसे कहा जाता है universal suffrage without any discrimination तिन चार्जे क्या आगई universal suffrage में, every adult have right to vote, citizen of that country and he vote without any discrimination यानि कि वोट दिया जा रहा है, तो gender, caste, religion, class, इसके basis पर कोई भी difference नहीं किया जाएगा, इसको कहा जाता है universal suffrage, मैंने इसलिए बताया है, क्योंकि एक बार आप से exam में पूछा गया है, what is the meaning of universal suffrage, universal suffrage is right of vote to a citizen without any discrimination, adult citizen, अब देखें अगर हम इंडिया की बात करें, तो voting rights थे, उसके लिए जो minimum age थी, that is declared at 21 years, यानि उस वक्ति वोट दे रहा था, आज आपको पता है, आज कौन वोट देगा, जिसकी age कितनी है, 18 years, लेकिन जब हमारा constitution applied किया गया था, 1950 में, original constitution था, उसमें voting age decide की गई थी, 21 years, राजयोगांधी की गवर्मेंट आई, और राजयो citizen means, who has acquired the minimum age 18 years, have right to vote without any discrimination, और इसको किया कहा जाता है, universal suffrage, थर्ड चैलेंज इस किया था, development and well-being, the constitution outlined principles of equality, special protects for the disadvantaged groups, this challenge was formulate effective policies of economic development and poverty and action, यानि जो constitution था, उसने ये outline किया, कि हमें क्या घरना है, people को equality देनी है, और जो एक disadvantage group है, यानि जो हमारे समाज का, एक तरह से पिछड़ा हुआ, पिछड़ा instance, जो तरक्की के रास्ते पे तना आगी नहीं आपाया, उसकी भी हमें help करनी है, यानि government have responsibility to develop, basic necessities to each to develop and to fulfill, the basic needs हैं वो उस व्यक्ति की पूरी हो, एक equality के level पर हम लेके आया हैं सबको, ऐ ऐसा नहीं हो कि एक बहुत उपर है और एक बहुत नीचे है, यानि government को क्या करना था, सबका well-being करना था, development करना था, whole society, whole country, ताय बच्चों आते समझ में, आसान भाशा में आपको question बनता है, write the three challenges in front of India after the independence, तीन challenges आपको याद रखना है, to maintain unity in diversity, to establish the democratic government with universal suffrage, and third, development and well-being of all the peoples of Indian countries, especially disadvantaged group, तो ये आपका क्या हुआ, point, what are the three challenges in front of Indian government after the independence, आप देखें बच्चों हम partition की process की बात कर रहे है, जिसे मैंने भी आपको partition का process समझा है, किस तरह से partition किया गया, लेकिन ये जो partition का process है, ये बहुत painful था, ऐसा नहीं था, कि आसानी से partition हो गया, और सब काम बहुत आसानी इसे हो गया, declaration दी गई, two nations, theory दिये गया, लेकिन जो partition हुआ, उन दिनों जो हुआ, मैंने बताया, आपको जिसे बहुत ही डराऊना वो द्राश्य था, प्रॉब्लम क्या क्या आई, प्रॉब्लम ये आया, कि इंडिया का जो मैप था, उस्वक्का, उसमें कोई single belt नहीं थी, मुस्लिम मेजुरिटी की, इस तरह नहीं था, कि आप इस तरह कर दें उसको कि इधर ये हिंदू, इधर ये मुस्लिम, चलिए दोनों अलागला हो जाईए, काम खतम, अगर single band होती है, तो ऐसी प्रॉब्लम नहीं आती, ठीक है, इस तरह है, single belt मतलब, कि ये पूरी belt माले जह मुस्लिम किया, तो भाई, इसको चलो, partition कर दिया, काम खतम, अभी मैंने आपको बताया, partition तो ऐसा हुआ ही, partition तो ऐसा हुआ, इधर पाकिस्तान है, इधर पाकिस्तान है, बीच में इंडिया है, तो कोछ single belt नहीं थी, Muslim majority, East and West, पाकिस्तान क्या हुआ, एक बहुत लंबी boundary थी उनके बीच में भी, इंडिया का partition हुआ, Hindu community और Muslim community, two nation theory, लेकिन जो पाकिस्तान बना, वो भी फिर दो भागों में डिवाइड हो गया, बीच में एक long expander of boundary हो गया, लेकिन और दूसरी problem क्या थी बिटा, कि ये नहीं है, कि all the Muslim leaders supports the partition, कुछ Muslim leaders ऐसे थे, जिन्होंने partition को support नहीं किया, और इस chapter में आपके इंपोर्टेंट नाम याद रखना है, that is Khan Abdul Gaffaar Khan, ठीक है, इन्होंने partition का oppose किया था, openly इन्होंने oppose किया था, two nation theory का, और एक important चीज़ आपको ध्यान रखनी है, Khan Abdul Gaffaar Khan is also known as frontier Gandhi, और अगर हम बात करें, और problem की आई, कि जो भारत के जो सबसे बड़ area, and have majority of both, Hindu, Muslim, और six भी याँ पर बहुत थे, ठीक है, तो यह क्या है, आपका एक partition process की partition process किस तरह हुआ, और क्या क्या था, क्या क्या चीज़ आपको याद रखनी है, decision is very painful and difficult also, ठीक है, यह जो विभाजन का तर्द बहुत भ्यानक था, और बहुत आसान भी नहीं था, no single belt of Muslim majority, Muslim majority की कोई भी clear-cut, एक single belt नहीं थी, West and East Pakistan separated by long expense of Indian territories, बताया मने, इदर East Pakistan, उदर West Pakistan, बीच में इंडिया की territory, not all Muslim majority support the partition, like Khan Abdul Gaffar का, known as Frontier Gandhi, he openly offers these two nation theory, two provinces, Bengal and Punjab, had a very large area and have a majority of Hindu and Muslims, अब क्या करें, कैसे बाटें, जब एक area में हिंदू की majority और Muslim की majority है, तो आप किस तरह से उसका division करेंगे, और देखे, अगर हम उस वक्क के बंगाल की बात करें, तो उस वक्क का बंगाल, जिसे आप पश्यमी बंगाल केते हैं, आज बहुत बड़ा था, उस वक्क के बंगा में हिंदू majority भी थी और Muslim majority भी थी तो ऐसे जो प्रोविंसे से बड़े वाले प्रोविंसे से उनकी partition में भी problem आई, question किस तरह से आता है, question इसमें इस तरह से आता है, what is the process of partition, जिसे मैंने लिख रखी heading, क्या है partition process, तो यह आप का था partition process, अब देखे, आगे कि अगर हम बात कर हैं, तो आगे हमें क्या देखना है, British India, यानि जब इंडिया पर British रूम थे, तो किस तरह से उन्होंने इसको divide कर रखा था, हिंदुस्तान और पाकिस्तान, यह तो बाद में divide हुआ, जब अंग्रेज भारत छोड़ कर चलेगे, कब की declaration है, Mount Britain declaration, कब हुई 3 जून 1947 को, लेकिन उससे पहले इंडिया की situation कैसी थी, अब देखें, यहां आध्यान से सुने, अगर हम British India की बात करें, तो British India divided among 3 different parts, यानि जो Britain था, जो British हम पर रूल कर रहे थे, उन्होंने पूरे इंडिया को 3 parts में divide कर दिया था, किस किस तरह से divide किया था उन्होंने, उन्होंने divide किया था ए प्रिंचली स्टेट, नेटेव स्टेट, इनकी संख्या थी 565, राजे रजवाडे, महराजाओं का जाशार्शन था, उनकी संख्या कितनी थी 565, और 4 थे Chief Commissioner इंडिया, इस तरह से हमारा क्या था, भारत को इन्होंने बाट रखा था, प्रोविंसे से से प्रिंचली स्टेट और Chief Commissioner इंडिया, यदि मैं आपको चार Chief Commissioner इंडिया की बात करूँ, तो बेटा ये थे उस वक्त ये नाम यादत नाप, एक था डैली, दूसरा था अजमेर, उस वक्त इसको मेरवाड भी कहते थे, तीसरा है आपका कुर्ग, that is करनाटक, और चौथा है आपका बलुचिस्ता जो कि जब Mount Britain declaration आई, तो ये Chief Commissioner इंडिया कहां पे चला गया, पाकिस्तान में इनाम आपको याद रखना है, पूछा जाता है, तो इस तरह से क्या कर रहा था, उन्होंने, अंग्रेजोंने, प्रशाशनिक दुष्टी से, या किसी भी करे मान लिजी, क्या कर रहा था था, भा जाकिंग शिप थी, है ना, अलाग अलाग राज़ा भी तो उसक भारत में राज कर रहे थे, तो राज़ा था, और आपने कहीं न कहीं न कहीं, तो उसमें कहां भी गया है, कि यदि एक भी राजा महरा राजा, सैनिकों के साथ हो जाता, तो हमें अपना बोली अविस्तर आगे यहां तक बात समझ में, अब देखें क्या हुआ, यह हम यूनिफाइड इंडिया की बात कर रहे हैं, यह जो चीजें हैं, यह सारी कहां की हैं, यह सारी यूनिफाइड इंडिया है यह पूरा, अभी तक दिविजन नहीं हुआ, यह तो पहले की सिच्वीशन है, यह भारत उन्होंने बांट रखा था अब डिविजन के बाद तो इस पाकिस्तान अलग वेस्ट पाकिस्तान में गए कुछ प्रोविंसे पाकिस्तान में गए कुछ प्रोविंसे इंडिया के पास रह गए कुछ नेटेव स्टेट पाकिस्तान में मिल गए कुछ नेटेव स्टेट तो ठीक है प्रोविंस इसका तो हो गया ताम जैसे भी जो विजिस बाउंडरी में जाना था प्रॉब्लम कहां पर आई प्रॉब्लम आई इनके साथ प्रिंसली स्टेट से साथ चीफ फरमेशनली एडिया में मैंने आपको बता दिया तीन इंडिया में रह गया एक बलुषिस्तान कहां चला गया पाकिस्तान में चला गया प्रॉब्लम क्या गई बिटा देखे आपको पता है कि अंग्लेश हमेशे से डिवाइड डूल पॉलिसी में काम करते हैं फूट डालो और राजकर और आपने अपने इतिहास में पढ़ा के द्वारा है ऐसी बीच बो रहे हैं ऐसे फसल बो रहे हैं जिसके फल हम फ्यूचर में खाएंगे और उन्होंने खाए भी ठीक है अब क्या था कि जब पार्टिशन हुआ तो यह डिसाइड करना कि कौन सा प्रिंसली स्चेट इंडिया को जोइन करेगा और कौन सा प्रिंस प्रिंसली। और प्रिंसली। इन्ड Só' मुधन खरीना थ्लिच वरिंग ट्रॉचर मिल रूंक थाुश जा की तुम जब टूंटन गूंडिया खरो जा जा ह्लिच वख दृच्ट दूर्था है डिए खरो नहीं पॉर्च पाकिस तो भारत छोड़के चले ग была कि प्रिंस्विसटेट का ये नहीं कर गए कि कॉय मेरत परिंडिया में आ रहा है और रही कि पाकिस्तान में बल्कि उनको कर दिया गया कि क्या करें आप की इच्छा है आप चाहें तो 북한 में मिले आप चाहें तो पाकिस्तान में मिले और आप चाहें तो अपना इंडिपंडेंट स्टेटस रखी और यहीं से एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी होगी क्यों कि देखें ऑल्मोस स्टेट क्या चाहेगा आप सोच लिए आपको कह दिया या तो इधर आओ या इस इंडिपंडेंस वाली डिमांड को हम मान लेते हमारी गवर्मेंट मान लेती तो आज ऐसा नहीं है विश्व के नक्षे पर पाकिस्तान होता भारत होता चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे देश बने वे होते हम भी इंडिपेंडेंट हम भी प्रिंशली स्चेट्स को अपने साथ मर्ज किया जाए कि जादा से ज्यादा प्रिंशली स्चेट इंडिया में शामिल हो जाए बच्चों आता है समझें प्रॉब्लम आ रही है क्या पढ़ रहे हैं यह तो पढ़ रहे हैं चैलेंजेज ऑफ नेशन बिल्डिंग तीन करनाटक और बलुचिस्तान बलुचिस्तान पार्टिशन के बाद कहां चला गया पाकिस्तान में और तब की तीन चैट पर्मिशनरी एडिया यहां पर रह गया थे उसके बाद यदि हम बात करें तो देखें आयरन मैन ऑफ इंडिया सर्दार वल्लब भाई पटेल इनका नाम आता है तो ऐसा लगता है कि बर्तमान भारत का नक्षा इनहीं नहीं अपने हातों से सजाया है सर्दार वल्लब भाई पटेल प्रिशन इंपोर्टें इंडिया यानि सर्दार वल्लब भाई पटेल ने जो आप कहते हैं जो राश्री एक ही करण नेशनल इंटिग्रेशन है उसमें इतनी इंपोर्टेंट रूल बिढ़ाया कि इन्हें किसका टाइटल दिया गया आयरन मैन ऑफ इंडिया भारत का लोह पुरुष किसको माना जा जाता है सर्दार बल्लब भाई पटेल को माना जाता है ठीक है पटेल भी हम बात करें तो आपको पढ़ना है जो सर्दार भाई बल्लब भाई पटेल थे वह भारत के फॉस्ट होम मिनिस्टर और फॉस्ट जीपीटी प्राम मिनिस्टर बने थी वस्ट प्राम मिनिस्टर को प्रदान मंत्री किसको बनाया गया पंडित जमालाल नहरू को बनाया गया तो सर्दार बल्लब भाई पतेल के लिए को क्या याद अपना है आईरन मैन ओफ इंडिया और एक हम ने क्या पढ़ा था सा फ्रंटीर गांधी किसको कहा जाता है। अब्दुल्गफार खालोगरॉ。 अर्ण में लोफ इंडिया किसको कहा जाता है? सरदार बल्ल भाई बात के प्रसम गया मंत्री और प्रसम उप्र्दाः मंत्री. उप्रधान संसर्दक्रां मंत्रीं घ्ल नारोग प्रिंशली स्टेट फर्मली बट दिप्लोमेटिकली एंड ब्रिंगिंग भी इंडिया यानि यह कहता है कि पटेल ने चारा और चड़ी की निती यूज करी थी चारा और चड़ी कारट एंडिस्ट गाजर और चड़ी की निती मतलब पहले जाओ प्यार से आप क्या करिए इंडिया में बहुत सारे प्रिंशली स्टेट को जॉइन करने के लिए बहुत ज़्यादा एफट किया था इनकी साथ में जो इनका साथ दिया था वह मैंन ने दिया था अब यहां आपको एक और तम याद रखनी है दाट इस इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन देखिए य इंडिया में मर जो जाए इसलिए तो आप अगर नक्षा उठाके देखें तो देखें पाकिस्तान का नक्षा हम देखें शुरू होती खतम हो जाता है इंडिया का नक्षा देखें तो लंबा चोड़ा एक युनिफाइड कंट्री एक डेमोक्राटिक गरने है ना विश्व बाखें अब instrument of accession क्या है इसा मेंडिया में एक रिटन डोकुमेंट है एक डिर्टन डोकुमेंट है ऐसा डोकुमेंट जिस पर वो प्रिंसलिय सेट साइन कर रहे है जो ये एग्री कर रहे है कि मैं इंडिया में जो रहा हूँँ पई कि आपको कुछ सबूत तो चाहिए ना एक रिटर्न तो चाहिए तो वो रिटर्न जो एप्रूवल बना जो वो रिटर्न डॉक्यमेंट बना जिसमें उन प्रिंशली स्टेट ने साइन करा गवर्मेंट के साथ जो प्रिंशली स्टेट ने जिसमेंट को साइन किया उन बना जाता है कि भारत में जितने राजर रजवारे शामिल हुई जितनी रियासट वार्त में शामिल हुई उनको जा जाकर मनाना, समझाना, प्यार के समझाना, प्यार के समझे तो ठीक है, यह तो कोई ऐसी ले के जाते थे, पहले से अच्छा, इसकी यह कमजोर्गनस है, इसको दबाएंगे, तो चुपचाप मान जाएगा, तो चारा और छडी, कारेट और स्टिक की पॉलेशी किसने यूज करें थी, सर्दार बल्लब भाई, पटेल नहीं करें थी, जैसे आपको याद हो, तो मैंने बताया था, कि जम्मू कश्मीर में, और देखे, प्रॉब्लम्स कहां पर आ रहे थी, प्रॉब्लम्स उन प्रिंसली स्टेट्स में आ रहे थी, जहां वाइसवर्सा काम था, वाइसवर्सा मतलब राजा मुस्लिम पॉपूलेशन हिंदू, जनताचारी भारत में मिल जाओ, राजाचारा है पाकिस्तान में मिल जाओ, यह वहाँ प्रॉब्लम आ रहे है, जनता मुस्लिम, राजा हिंदू, जैसे आपने जम्मू कश्मी में आपको पढ़ा था, राजा में अक्षाम होजो जाएगा तो धीरे धे सारे इस्टेटेस में आप कह सकते वह चलता है अधा है, एक髮ींच करते जाएंगे, और जैसे मैंना इन्डिपेंदेंट करते ही जाते करते ही जाते तो एक टाइम क्या था इंडिया नहीं रहता वर्ल्ड वैप में पूरा चोटे-चोटे-चोटे-चोटे देश निकला जाते और यह उस वकिए लीडर्स को पता था कि इंडिया के लिए अच्छा नहीं है जी जान से कोशिश की गई सब तरह से समझाया गय और प्रिंसली स्टेट को कि में मर्ज कर लिया गया भारत में मर्ज कर लिया गया लेकिन फिर भी चार प्रिंसली स्टेट घ्ल्क इनको थोड़ी प्रॉब्लम माई कौन कौन से थे विटा इसमें हमें पढ़ेंगे आपका था है था है ध्राबाद है ठीक है दूसरा आपका है जुनागर परत्मान में गुजरात में है तीसरा जम्मू एंड कश्मीर अगर आप न्यूस में भी सुन रहे हूं आपको पता है कि सुप्रीम कोट ने आर्टिकल 370 जो हटा है उसको वैलेड मांग लिया है ठीक है याने गवर्मेंट ने जो आर्टिकल 370 हटाया है वो सही मंचा से और सही कारे के लिए हटाया है तो कैसे कैसे हुआ यह भी हम देखेंगे तीसरा था जम्मू कश्मीर और चौथा यदि हम बात करें तो चौथा था मड़ीपू इन को मर्च करने में इंडियन गवर्मेंट को थोड़ा स्पेशल एफर्ट्स करने पड़े और इन एफर्ट्स को किस ने पूरा किया सरदार बल्लभाई प इंडियन गवर्मेंट को कोई डिफरेंट एक्षन लेना पड़ेंगे हैद्राबाद को मर्च किया था आर्मी मिलिटेंट एक्षन के द्वारा ऑपरेशन पोलो जुनागाट जन्मत संहरे के द्वारा मनिपूर में वोटिंग करवाई गई और जम्मो कश्मीर की तो पूरी न्टेश्च पड़ेंगी ठीक है श्याद आपका 7 और 8 चीप्टार से ठीगाड़ेंगे मनिपूर जिसको पहली बार छुनाओ करवा कर इसको इसको किस में मिलाया गया इंडिया में मिलाया गया उन्युवर्सल सफ्रेज्च यहां पर करवाए गया था आया बच्चों आता एक दिफिकल्ट प्रोसेस था और सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह थी कि कोई भी कम्युनिटी की एक सिंगल बेल्ट नहीं ठी चाहिए मुस्लिम की बात करें चाहिए हिंदू की बात करें कोई भी एक सिंगल बैक नहीं थी कि जिसको अलग करके हम आचानी से पार्टेशन कर दें यह भी ख्रेवे थे लोग दूसरे प्राब्लम आपने देखी कि सारे ही मुस्लिम लीडर्स टू नेशन थेओरी को सपोर्ट नहीं करते जिसमें इस्पेशली आपको नाम याद रटना पड भर्ski घेbons देवाइद एफ फाहिं追़ा इंडिया इंडिया डिवाइड एडिवाइडरी यह वं वेस्तिन वकर भारत हींiddлиれて अड 很्शिंद मेजिरिक पाकिस्तान और बना जिसके बीच में एक Indian long expanded territory आ रही थी जो भी कही न गहीं आप कहा सकते हैं कि जो partition के time incident हुआ वो भी उसकी एक responsibility थी फिर आपने पढ़ा trust with destiny, trust with destiny क्या है एक speech है जो पंडी जमाला नहरू ने constitutional assembly के front में दी थी on the midnight of 14-15-1947 जिसमें उन्होंने future goals को बताया था अगर इंडिया जो इन्डेपेंडेंट्स हुआ उसके सामने अगर हम challenges की बात करें तो सबसे बड़ा challenges था diversity को maintain करते हुए unity को establish करना दूसरा था colonial rule से free होते हुए democratic government जो कि बहुत good features के साथ हमें establish करने थी universal surprise देना था राइट देने थे freedom देने थे equality establish करना था और सबसे बड़ा काम था एक और challenge था कि जो इंडिया में cultural diversity तो थी जो economic और social inequalities थी उनको भी एक level पर लाना और हर person का development करना और well-being करना फिर हमने देखा कि British इंडिया जो था वो तीन पार्ट में divided था एक था आपका provinces 11 थे बंगार और पंजार दो सबसे बड़े प्राम थे जहां पर हिंदू और Muslim majority लगभग बराबर संख्या में थी और उनके डिविजन में काफी problem आई फिर आपने पड़े चीफ कमिशनर एरिया जहां डायर गवर्नर जनरल का रूल चलता था और उसमें दिल्ली अजमेर मेरवर्ड कुर करनाटा और बलुचिस्तान आपके चाहर थे तू नेशन थियोरी मैंने आपको बताई दिया उसके बाद उनने बात करी कि इंडिया ने युनिवर्सल सप्रेज को सपोर्ट किया हर एडल्ट को सिटीजन को वोट देने का राइट दिया without any discrimination problem कब आई problem तब आई जब partition हुआ और ये कहा गया कि प्रिंसली स्टेट फ्री है चाहे वो इंडिया को जोईन करें चाहे पाकिस्तान को जोईन करें या अपना इंडिपेंडेंट इस्टेस लगें काफिस सारी प्रिंसली स्टेट ने उस वक्स सब बनाय रखने के लिए प्रिंसली स्टेट को कन्वेस करने के लिए सबसे इंपोर्टेंट डोल किसने प्ले किया पैटल सर्दार बल्लब भाई पतेल लोग पुरुष आपने पता है कि मुदीज ने सूरत में इनकी स्टैट्यो ऑफ यूनिटी बनवाया है सर्दार बल्लब प्रिंसली स्टेट ने परिंसी पौलिसी यूज़ करें इन प्रिंसली स्टेट को मर्च करने के लिए और जो प्रिंसली स्टेट इंडिया में मर्ज होना चाहते थे उन्होंने एक डॉक्यमेंट पे साइन करा उस डॉक्यमेंट का नाम है इंस्ट्यमेंट ऑफ एक्सेशन चाहरे प्रिंसली स्टेट जिनकी मर्जिंग में इंडियन गवर्मेंट को प्रॉब्लम आई उनके नाम है हिद्राबाद जुनागड जम्मू एंड कश्मीर और मनिपूर उसके बात की कहानी जो हम अगली क्लास में पढ़ेंगे बटाई करके जो मामला है उसको भारते सरकार के द्वारा कैसे सुलजाया गया और भारत में मिलाया गया ठीक है यह सारी चीज़े और कैसे रियोर्गनाइजेशन एक्ट पारिस हुआ और पारिस होने की बाद भारत में उस वक्त निकल कर आए करेंगे और कमेंट करिए कि कैसा लग रहा है आपको पॉलिटिकल साइंस सब्चिक कोई कोश्चन है कोई क्वारी है किसी वीडियो की डिमांड है तो प्लीज हमें कमेंट करिए हम कोशिश करेंगे आपकी हर संभाव हैल्प करने की और गुडबाई और गुड़ दे